नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप लोग? वाकिफ कहाँ जमाना हमारी उड़ान से, वे और थे जो हार गए आसमान से। मैं आपका मित्र, मैं आपका साथी, मैं आपका सहपाठी हिमांशु सूर्यकांत त्रिपाठी आप सभी मित्रों का, आप सभी स्वजनों का, आप सभी सहपाठियों का हार्दिक स्वागत करता हूं पुनः अपनी विशेष कक्षा में। साथियों, बीते जो सेशन आपको मिलते हैं रात्रि के 9 बजे वाले सेशन, यानी जो जीएस का सेशन रात्रि 9 बजे का रखा गया है, उस वाले सेशन के लिए एक जानकारी मैं आपको दे दूं कि उसमें आधुनिक भारत के इतिहास की सीरीज स्टार्ट की गई है घटना चक्र का पब्लिकेशन की बुक से। जितने भी साथी साथी नए इस वीडियो को देख रहे हैं या नए जुड़ रहे हैं, वो एक ध्यान में बात रख लें कि अगर आपको सिलेबस से पढ़ने में समस्या होती है, या मान लीजिए आपने बहुत पहले इतिहास पढ़ा था, इस समय कोचिंग में कुछ और आपके यहाँ चल रहा है और कुछ पढ़ रहे हैं आप, तो रिवीजन के लिए आप उसमें आ सकते हैं, क्योंकि घटना चक्र पब्लिकेशन पे उसमें थियरी भी रहती है, बाद में उसमें एमसीक्यूज या प्रीवियस पीवाईक्यू भी कराए जाते हैं, जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन होते हैं सारे घटना चक्र पब्लिकेशन से। साथियों, देर न करते ही आप लोग सबसे पहला काम क्या करिएगा, वीडियो को लाइक नहीं किए तो लाइक कर लीजिएगा। अब भी अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। क्यों? क्योंकि आगे का सेशन बहुत ही बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है आप सभी साथियों के लिए। क्योंकि आज के सेशन में हमने क्या रखा है, आज के सेशन में करंट अफेयर यानी स्पीडी पब्लिकेशन की जो बुक है, मांग हुई कि काफी दिन पहले स्टार्ट किया गया था, बीच में बंद कर दिया गया था, तो सर उसको कवर करवा दीजिए। तो कवर में आज का टॉपिक लाया गया है, कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक, कुछ मिनट का ये वीडियो रहेगा, बिना देर की आप लोग स्टार्ट करिएगा और पूरा वीडियो देखिएगा, ठीक बात है ना। चलिए आते हैं सेशन पे। यहां पहला नाम देखेंगे, इस पे पेज नंबर मुझे नहीं याद आ रहा है किस नंबर पेज पे है, लेकिन हाँ ये है मुझे मिला शुरुआत के ही पेजों पे। देखिए प्रोजेक्ट चीता सारे लोग जानते हैं, 2022 में एक कार्यक्रम स्टार्ट किया गया प्रोजेक्ट चीता। अच्छा, जो मैं बोल रहा हूं ये सारे आप पढ़ के जाइएगा, खास करके अगर आप वनडे एग्जाम यूपीपी के लिए तैयारी कर रहे हैं या एसएससी जीडी के लिए तैयारी कर रहे हैं या कोई सा भी एग्जाम आप तैयारी कर रहे हैं, तो आप पढ़ के जरूर जाइएगा इसे, क्योंकि सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक में प्रोजेक्ट चीता का नाम आता है। यहाँ देखिए, यानी प्रोजेक्ट चीता के विषय में अगर आप जानते हैं तो यहाँ पहला नाम, सर ये स्टार्ट कब हुआ, तो ये किया गया 17 सितंबर 2022 को, नाम रखा गया प्रोजेक्ट चीता। नामीबिया से लाए गए 8 अफ्रीकी चीते, जिसमें से 5 मादा और 3 नर थे, और रखा गया इनको मध्य प्रदेश के, यहाँ इनको रखा गया मध्य प्रदेश के कूनो राष्ट्रीय उद्यान में। सारे लोग वनडे एग्जाम में, मैंने कहा सारे लोग ऑफलाइन क्लास में पढ़ चुके हैं। यहाँ एक चीता मादा था जिसका नाम था साशा, उसकी मौत हो गई थी। यहाँ आगे देखेंगे, आगे लिखा है इसकी निगरानी हेतु सरकार ने 9 सदस्यीय एक कार्यबल को 2 वर्षों की अवधि के लिए गठित किया है। 5 वर्षों में कुल 50 चीतों को भारत लाने की एक प्रकार की योजना स्टार्ट की। तो पूछा जा सकता है क्वेश्चन आपसे, फिर कई बार क्वेश्चन में पूछा भी गया है, आगे भी ध्यान करे रहिएगा कि प्रोजेक्ट चीता कब स्टार्ट किया गया था, तो 17 सितंबर 2022 को। और कहां से चीते लाए गए, तो अफ्रीकी देश जिसका नाम था नामीबिया। कमेंट बॉक्स में आपको लिखना है तुरंत है कि अफ्रीका देश जो नामीबिया है इसकी राजधानी का क्या नाम है, आपको लिखना है नामीबिया की राजधानी क्या है। तब मैं आगे आगे इसके आगे पढ़ना स्टार्ट करता हूं।
चलिए, तो ये आप नाम जान गए कि पांच साल में पचास चीता लाने के लक्ष्य हैं। पूछा जा सकता है आपके एग्जाम में कि बताइए बताइए केंद्र सरकार ने पांच साल में प्रोजेक्ट चीता के तहत कितने चीतों को भारत लाने की योजना बनाई है, तो याद करे रहिएगा पचास चीते प्रोजेक्ट चीता के तहत। यहाँ आते हैं बाघ, सबसे इंपॉर्टेंट सेशन में आपका ये सेशन है, जाने रहिएगा। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक आपका आ रहा है जिसका नाम है बाघ जनगणना रिपोर्ट। हर बार एग्जाम में पूछा जाता है यहाँ से क्वेश्चन, ईवीएस में भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, चाहे बाघ दिवस ही पूछ लिया जाए दिवस में, कोई सा भी एग्जाम्पल पूछ सकता है आपसे। प्रोजेक्ट टाइगर पूछ सकता है कब स्टार्ट किया गया, कौन से भारत में कितने बाघ अभयारण्य है वर्तमान समय, कुछ भी पूछा जा सकता है। तो यहाँ स्टार्ट करते हैं हम लोग। देखिए यहाँ नाम लिखा हुआ है सर, जारी करता। अब इस बाघ रिपोर्ट जनगणना रिपोर्ट को जारी करने वाला व्यक्ति संस्थान कौन सा है? भारतीय वन्यजीव संस्थान। कमेंट बॉक्स में लिखना है, आपको लिखना है भारतीय वन्यजीव संस्थान जो है इसका मुख्यालय कहाँ पर है। तो उनतीस जुलाई दो हज़ार तेईस को इसने लागू किया और कहा कि भारत में सर इस समय बाघों की जो संख्या है वो तीन सौ बयासी बाघ है वर्तमान समय में। कब की रिपोर्ट आई? उनतीस जुलाई दो हज़ार तेईस को, ठीक है। अच्छा, अब इससे पूर्व जो रिपोर्ट आई थी उसमें बताया गया था तो इकतीस सौ सड़सठ बताई गई थी, तो आप देखे होंगे वृद्धि हो रही है, इसका अर्थ ये है, तो ध्यान करे रहिएगा। इस बार बाघों की संख्या छत्तीस बयासी हो रही है। आगे विश्व में यहां लिखा है विश्व का पचहत्तर परसेंट बाघ केवल भारत और सर्वाधिक मध्य प्रदेश में, यानी विश्व का सबसे ज्यादा बाघ भारत में पाया जाता है पचहत्तर परसेंट, जबकि भारत में सबसे ज्यादा एमपी में। ये भी वन लाइनर क्वेश्चन आपके लिए हो गया, एमपी वाला और भारत का कौन सा स्थान है। दो हज़ार अठारह और बाईस के बीच बाघों की संख्या में कितनी वृद्धि हुई है, तो यहाँ आपको कह रहा है चौबीस दशमलव एक परसेंट की वृद्धि, अट्ठारह। ये वनडे एग्जाम में आपके कहीं भी पूछा जा सकता है, करंट में ही पूछ लेगा आपसे। बताइए दो हज़ार अट्ठारह से बाईस के एग्जाम बाईस के बीच में बाघों की संख्या में कितनी वृद्धि हुई है। चलिए मैं बहुत व्याख्या नहीं करूंगा, मैं एक क्रम में पढ़ता जा रहा हूं, आप लोग समझते जाइएगा, ठीक है ना। आगे यहां नाम लिखा है जिम कार्बेट के विषय में। जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान उत्तराखंड में देश के सबसे ज्यादा बाघ दो सौ साठ बाघ पाए गए। यहाँ बिहार में बाघों की संख्या दो हज़ार अठारह में इकतीस थी, जबकि दो हज़ार बाईस में चौवन हो गई। देखिए वृद्धि आप कर रहे हैं यहाँ पे। पर्यावरण वन एवं जलवायु मंत्रालय, अब देखिए पूछा जा सकता है ये मंत्रालय इससे संबंधित कौन है, तो पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय। आपको बताना है इसके वर्तमान समय मंत्री कौन है, ये तुरंत लिख डालिए आप लोग कमेंट बॉक्स में। आपको नहीं आता तब भी कोशिश करना है, आता है तब तो लिखना ही है। अब इसमें कह रहे हैं भारत में बाघों की कुल संख्या कितनी, उनतीस पच्चीस, और वार्षिक वृद्धि दर कितनी हो रही है, छह दशमलव एक परसेंट हो रही है। ठीक बात, उनतालीस पच्चीस ना लिखा है इस रिपोर्ट के अनुसार जो पर्यावरण वन मंत्रालय जारी कर रहा है उसके अनुसार भारत में बाघों की कुल संख्या उनतीस पच्चीस हो रही है। अब यहाँ दोनों अंतर आप जाने रहिएगा। ये वाली जो बाघ रिपोर्ट, जो गणना रिपोर्ट आ रही है वो जारी करा जा रही है भारतीय वन्यजीव संस्थान द्वारा, जबकि दूसरी वाली रिपोर्ट कह रहे हैं किसके द्वारा, तो पर्यावरण वन एवं जलवायु मंत्रालय। तो वो मंत्रालय कह रहा है उनतीस उनतालीस पच्चीस और ये मंत्रालय कह रहा है छत्तीस पच्चीस। तो आपको जब कभी पर्यावरण वन मंत्रालय वाला पूछा जाएगा तो डायरेक्ट नाम देकर के आपसे पूछा जाएगा, तो हैरान मत होइएगा, ठीक है ना। ये दो तीन, चलिए मुझे मेरे साथ एक बार बोलिए, भारतीय वन्यजीव संस्थान वाला जो बाघ रिपोर्ट जारी की गई, कुल बाघ कितने? तो छत्तीस बयासी, बहुत बढ़िया। भारत में सबसे ज्यादा कहाँ पे? एमपी में। विश्व में बाघ के मामले में भारत का क्या परसेंटेज है? भारत में पचहत्तर परसेंट यानी विश्व का पाया जाता है ना। अच्छा, सबसे ज्यादा बाघ भारत के कौन से राज्य में? तो आप याद करें कौन से राष्ट्रीय उद्यान में? तो जिम कार्बेट में, ठीक है ना। अगले पे आ रहे हैं यहाँ पे, अगले पे यहाँ पे अगला प्रश्न लिखा हुआ है आपकी स्क्रीन पे, ये लिखा हुआ भारत में 2000 में 21 में आए हुए कुछ तूफान, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है आप लोगों के लिए, तो याद करे रहिएगा आप लोग इसके विषय में। अब कह रहा भारत में आए हुए कुछ तूफानों के विषय में पहला नाम दिया है गुलाब का। गुलाब के विषय में जान रहे हैं तो ये आप प्रभावित कर रहा है उड़ीसा और आंध्र प्रदेश को। इसका मतलब ये प्रभावित कर रहा है कौन से क्षेत्र को? पूर्वी तट को प्रभावित कर रहा है। बंगाल की खाड़ी में उत्पत्ति हो रही है और नाम इसका कौन कर रहा है? पाकिस्तान। असनी नाम का जो आ रहा है ये भी आपकी बंगाल खाड़ी को प्रभावित कर रहा है। देखिए आपको ये नहीं रटना है, आपको केवल बंगाल की खाड़ी रटे रहेंगे, समझ ले जाएंगे। सीतरंग बंगाल की खाड़ी प्रभावित करा, मैडूस बंगाल की खाड़ी को, गैब्रियल तो इसके विषय में नहीं दिया, यानी आप कहेंगे ये ऑकलैंड और न्यूजीलैंड के। देखिए दो चीजें, आपसे अगर भारत के विषय में पूछेगा तो भारत के पड़ोस की अरब सागर और बंगाल खाड़ी से पूछा जा सकता है या राज्यों का नाम दे देगा, लेकिन वैश्विक स्तर पर पूछा जाएगा तो वहां सीधा सीधा देश का नाम दे देगा। मोचा के विषय में तो मोचा भी आपको बंगाल की खाड़ी प्रभावित कर रहा है। अब देखिए इतने नाम आपने पढ़ लिया, गुलाब, असनी, सितरंग, मैंड्रूस, गैब्रियल और मोचा, ये सब प्रभावित कर रहे हैं किसे? बंगाल की खाड़ी में उपस्थित उत्पत्ति हो रही है इनकी, ठीक बात है ना। और इसका मतलब है प्रभावित क्षेत्र जो होगा वो पूर्वी तट वाला क्षेत्र होगा। अब इसका नाम याद करे रहिएगा सारे लोग। सर गुलाब जो है पाकिस्तान नाम दे रहा है, असनी जो है श्रीलंका दे रहा है, सितरंग थाईलैंड दे रहा है, मैंडूस यूएई दे रहा है। यहाँ नीचे आएंगे, मोचा कौन दे रहा है? तो मोचा दे रहा है यमन। ये कुछ नाम हो गए आपके। आगे आते हैं इसके आगे, इसके आगे यहाँ देखिए नाम लिखा है इल्सा। इल्सा नाम का एक तूफान है और इल्सा आ रहा है कहां पर? ऑस्ट्रेलिया के पश्चिमी तट पर। बिपरजॉय बहुत इंपॉर्टेंट है, ये अरब सागर से संबंधित है बिपरजॉय, और बा से बिपरजॉय, बा से बांग्लादेश ने इसका नाम लिखा। साउला दक्षिणी चीन और डेनियल लीबिया। हामून कहां पर? ईरान में। देखिए मैंने कहा एसएससी जीडी के एग्जाम जो होगा वहां पर तो कुछ भी पूछा जा सकता है, लेकिन यूपीपी के एग्जाम में आपको केवल भारत वाले ही तैयार करके जाने हैं, यानी भारत वाला तैयार किए रहिएगा, बड़ी जरूरी है वो, ठीक है ना। अगले पे आते हैं, लिखा है विश्व भारत के शीर्ष सुपर कंप्यूटर। अब देखिए जो लोग ऑफलाइन क्लास में रहे होंगे मेरे साथ उनको याद होगा, अरे सर जी उस समय मुझे सब याद था लेकिन दिक्कत अभी तो मुझे याद नहीं हो रहा है ना। तो आप कंफ्यूज मत, एकदम टेंशन मत लीजिए, सब ऐसे ही याद होने वाला है। व्यवस्थाएं बस ईश्वर से बनाइए कि अपनी व्यवस्थाएं धीरे धीरे बढ़िया हो जाए, है ना। जैसे बढ़िया होगी वैसे ही उत्पात मचाने वाली मुद्रा में फिर आ जाएगा, ठीक बात है ना। चलिए अगले पे देखिए, भारत और विश्व के तीन सुपर कंप्यूटर की बात कर रहा है। पूछा जाता है एग्जाम में, वनडे एग्जाम में कई बार पूछा गया है विश्व का सबसे तेज सुपर कंप्यूटर, भारत का सबसे तेज, ये खूब पूछा गया है किस संस्थान द्वारा बनाया गया, तो उसी से है। अगर विश्व में आप देखेंगे तो विश्व का नंबर एक का जो सुपर कंप्यूटर है पहले स्थान पे वो है फ्रंटियर, जो कि कौने देश का है? अमेरिका का है। दूसरे स्थान पे फुगाकू जो कि जापान का है, और तीसरा है लूमी जो कि फिनलैंड का है। ये तो हो गए कहाँ के वैश्विक स्तर वाले। भारत की बात करें तो भारत में तीन तो कौन से? सबसे पहला नाम आएगा परम सिद्धि जो सी डैक ने बनाया है पुणे से, प्रत्यूष आईआईटीएम पुणे से, और मिहिर ये भी आईआईटीएम कहाँ से? पुणे से बन रहा है, ठीक है ना। तो आप अगर भारत में जान रहे हैं तो भारत में ये भी जाने रहिएगा कौन सी संस्था बना रही है, ठीक है ना। अच्छा, दूसरा वैश्विक स्तर पे तो किस देश का है तो याद करिए। अब क्वेश्चन मैं पूछूं आपसे, विश्व का पहला कौन सा, तो सारे लोग बता देंगे फ्रंटियर। भारत का पहला कौन सा, तो परम सिद्धि। भारत वाले को कौन बना रहा है? पुणे सीडैक के द्वारा, यानी सीडैक ही कंप्यूटर बनाने वाली भारत की प्रमुख संस्था है। चलिए, फुगाकू कहाँ का है? जापान का। लूमी है फिनलैंड का। अगले क्वेश्चन पे आ जाए भाई, अगले सेट पे आ जाए। अगला क्या है? अब देखिए अगला <clears throat> ये सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस में आपको मिल जाता है, यानी जीएस से भी पूछा जाता है आपका, करंट में भी पूछा जा सकता है, स्टैटिक में, कि वन स्थिति रिपोर्ट कितनी आई। ठीक बात, ये सामान्य ज्ञान है। अब देखिए वन स्थिति रिपोर्ट, अभी कुछ देर पहले आपने कहा जैसे बाघों के विषय में रिपोर्ट जारी की थी इस मंत्रालय ने, पर्यावरण वन मंत्रालय, जिसके मंत्री इस समय कौन है? भूपेंद्र यादव हैं। तेरह जनवरी 2022 को ये वन क्षेत्र की स्थिति की रिपोर्ट, और ये कौने क्रम की है? सत्रहवीं। तीनों चीज आप तैयार तैयार करे रहिएगा। पहला मैंने क्या कहा? मैंने कहा मंत्रालय याद करे रहिएगा, एक सेकंड, मैंने कहा ये मंत्रालय भी याद करे रहिएगा। दूसरा मंत्री का भी नाम, तीसरा तेरह जनवरी 2022 का नाम, और ये वन स्थिति रिपोर्ट जो आ रही कौने वर्ष की, तो 2021 में, यानी स्थिति रिपोर्ट जो जारी हो रही है भले 22 में हो रही लेकिन है 21 की, 2021 की, ठीक बात है ना, सत्रहवीं <clears throat> दो साल पे जारी होती है। अच्छा ठीक, अगले पे आते हैं। अब इतना मुझे लगता है सत्रहवीं तो दिमाग में रटा लीजिए एकदम से, सत्रहवें क्रम की वन स्थिति रिपोर्ट आई थी 2022 में, ठीक है ना, 2021 के लिए। आते हैं व्याख्या पे, लिखा हुआ है देश में कुल वन एवं देश में कुल वन एवं वृक्षावरण पूछा जाएगा तो याद करिएगा आठ लाख नौ हजार पाँच सौ सैंतीस वर्ग किलोमीटर, यानी चौबीस दशमलव छः दो परसेंट पर, यानी देश के देश का कुल वनावरण कितना है तो सात लाख तेरह हजार सात सौ नवासी वर्ग किलोमीटर, यानी इक्कीस दशमलव सात एक पे। देश में कुल वृक्षावरण कितना है पंचानवे हजार सात सौ अड़तालीस वर्ग किलोमीटर में, यानी वृक्ष लगाए गए हैं। कुल वृद्धि अगर पूछा जाए वन और वृक्षावरण में तो बाईस सौ इकसठ, यानी आप कहेंगे बाईस सौ इकसठ की वर्ग किलोमीटर की कुल वृद्धि हुई है इसमें। वनावरण में वृद्धि पूछ रहा है तो एक हजार पाँच सौ चालीस वर्ग किलोमीटर दो हजार उन्नीस की तुलना में जीरो दशमलव दो दो परसेंट। वृक्षावरण की वृद्धि सात सौ इक्कीस वर्ग किलोमीटर दो हजार उन्नीस की तुलना में जीरो दशमलव सात छः। देश में कुल मैंग्रोव वन चार हजार नौ सौ बानवे वर्ग किलोमीटर, वृद्धि हो रही सत्रह सत्रह किलोमीटर स्क्वायर की। और अगला है सर्वाधिक मैंग्रोव वन क्षेत्र वाला राज्य जो है भारत में वो पश्चिम बंगाल। <clears throat> अब मैंने कहा आपको ये पढ़ना कैसे है, तैयार कैसे करना है, आपको सबसे पहला क्वेश्चन तैयार करना है देश में कुल वनावरण या कुल वन या कुल वृक्षावरण, आपको ये तैयार करना है। बाकी इसमें सारे पॉइंट तो जरूरी हैं, लेकिन जो बेसिक के हैं, यानी आप पहले पहली बार अगर इसे आप देख रहे हैं तो पहली बार में आपको चार पांच चीजें याद हो जाएंगी कि वन स्थिति रिपोर्ट जारी करता है पर्यावरण एवं वन मंत्रालय, इसके मंत्री भूपेंद्र यादव हैं। हाल ही में जारी की गई थी 2022 में, वर्ष 2021 के लिए सत्रहवें क्रम वाली, ये याद हो गया। फिर आप कहेंगे वन वरण वनावरण जो है ये इतने लाख क्षेत्रफल पर हो रहा है, ये आप जान रहे हैं, लेकिन आप नीचे आइए तो आप कहेंगे देश में कुल मैंग्रोव, यहाँ का क्वेश्चन कुल मैंग्रोव अगर पूछा जाए सबसे ज़्यादा मैंग्रोव वाला राज्य कौन सा है वन क्षेत्र वाला, तो आप याद करिएगा पश्चिम बंगाल। उसके बाद में कौन सा स्थान है? गुजरात का, फिर अंडमान निकोबार का। यहाँ आते हैं, सर्वाधिक लिखा है सर्वाधिक वन क्षेत्र वाले राज्य मध्य प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश और छत्तीसगढ़। यहाँ सबसे कम वन क्षेत्र वाले राज्य तो हरियाणा, पंजाब और गोवा। सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में आपके ये दोनों सेक्शन है, ये तीनों सेक्शन है, चाहे मैंग्रोव वन वाला पूछ ले, चाहे सर्वाधिक वाला वन क्षेत्र, चाहे सबसे कम। तो सर्वाधिक पूछेगा तो एमपी में सबसे ज़्यादा और सबसे कम पूछेगा हरियाणा में। आरओ स्तर की परीक्षा आप देखेंगे तो वहाँ कूट के क्वेश्चन दिए जा सकते हैं, तो हो सकता है आपको क्रम से दे दे, ठीक बात है ना, तो ये भी ध्यान करें। अगले पे लिखा हुआ वनावरण में वृद्धि दिखाने वाले शीर्ष राज्य की बात कर रहा है, तो ये हो रहा है कौन से, तो वनावरण में वृद्धि करा रहा है सबसे ज़्यादा आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, फिर उड़ीसा। सर्वाधिक वनावरण प्रतिशत वाला राज्य तो मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश और मेघालय। देश के वनों में कुल कार्बन स्टॉक कितना हो रहा है? 7204 मिलियन टन। अब देखिए मैंने क्या कहा, मैंने कहा इसमें कुछ बहुत आपको समझने और जानने की आवश्यकता नहीं, आप केवल ये चीज़ें ध्यान में बैठाए रहिए। जब एक बार दो बार पढ़े रहेंगे तो आपको खुद ही समझ में आ जाएगा यहाँ सर ये मेरे लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, ठीक है ना। तो मेरा काम तो केवल यहाँ कवर कराने का है। यहाँ देखिए <clears throat> कृषिगत उत्पादन के विषय में लिखा हुआ है यहाँ पर कुछ नाम, जैसे यहाँ लिखा है किसका नाम, यहाँ सबसे पहले नाम लिखा है चावल का। कह रहा है चावल के मामले में चीन नंबर एक पे, पश्चिम बंगाल भारत में, गेहूं में चीन, उत्तर प्रदेश भारत में, गेहूं आलू में, गन्ना में मक्का में लिखा है अमेरिका, फिर भारत में कर्नाटक, दलहन में भारत, दालों में और मध्य प्रदेश भारत में, मूंगफली विश्व में चीन और भारत में गुजरात, गन्ना के विषय में लिखा है गन्ना विश्व में ब्राजील और भारत में यूपी, जूट के लिए विश्व में भारत और आप कहेंगे भारत में पश्चिम बंगाल, तंबाकू विश्व में चीन और भारत में आंध्र प्रदेश, प्राकृतिक रबड़ विश्व में थाईलैंड, भारत में केरल, कॉफी विश्व में ब्राजील, भारत में कर्नाटक, सूरजमुखी विश्व में यूक्रेन, भारत में कर्नाटक। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। यहाँ कॉफी के बाद सूरजमुखी की बात करा है, सूरजमुखी भी कह रहा है विश्व में यूक्रेन और भारत में कर्नाटक, ज्वार विश्व में अमेरिका, भारत में महाराष्ट्र, कपास भारत विश्व में चीन, भारत में गुजरात, प्याज विश्व में चीन, भारत में महाराष्ट्र, चाय विश्व में चीन, भारत में असम, सोयाबीन विश्व में अमेरिका, भारत में मध्य प्रदेश, दूध विश्व में भारत और भारत में राजस्थान। तो ये हो रहा है आपका किसके लिए, ये हो रहा है यहाँ से, एक सेकंड भाई, चलिए, तो ये हो रहा है यहाँ से, ये तो दूध और सोयाबीन के विषय में। यहाँ लास्ट में चीनी के विषय में, चीनी भारत विश्व में भी और भारत में महाराष्ट्र, मसाला में विश्व में भारत, देखिए दूध से लेकर मसाला, चीनी और तिलहन ये सब में भारत आगे है। और भारत में पूछा जाए तो चीनी में महाराष्ट्र, मसाले में मध्य प्रदेश, तिलहन में राजस्थान। मैंने फिर कहा एक बार में किसी को नहीं याद हुआ तो ये उम्मीद मत लगाइएगा कि इसके विषय में कोई ट्रिक आपको टुक से बता दूं। कई बार देखेंगे आपको खुद ही ध्यान आ जाए। जब चाय बनाने समझिए तो आप चीनी की बात करिए, दूध की बात करिए, ठीक है ना। जब सब्जी बनाने चलिए तो मसाले की ध्यान करिए, तिलहन की ध्यान करिए। आप, आप मतलब आप कहेंगे सब्जी में जो प्याज पड़ता हो रुई का कोई दिया बत्ती जलाइए तो उस समय कपास की याद करिए। सूरजमुखी, कॉफ़ी, तमाकू, यानी तमाकू अगर आप खाते हो, आप नहीं खाते हैं, आप बाबा दादी खाते, कोई खाता है तो आप उसका याद, मतलब कहने का मतलब जब आप किसी चीज़ का प्रयोग देखिए तो उसी समय अपना क्वेश्चन याद कर लीजिए कि भारत में उत्पादक के मामले में भारत और विश्व में कौन सा स्थान है। ठीक बात है ना। अगला खनिज के विषय में कोयले में चीन नंबर एक पर, जबकि भारत में छत्तीसगढ़। देखिए कोयले की बात कर रहा है तो चीन विश्व में, भारत छत्तीसगढ़। हीरा में विश्व में रूस, भारत में मध्य प्रदेश। तांबा में विश्व में चिली, भारत में मध्य प्रदेश। लौह अयस्क में भारत में विश्व में ऑस्ट्रेलिया, भारत में उड़ीसा। चांदी में विश्व में मैक्सिको, भारत में राजस्थान। कच्चे तेल में विश्व में अमेरिका, भारत में राजस्थान। अगले क्वेश्चन पे आइए। अगला यहाँ चांदी के विषय में विश्व में मैक्सिको, भारत में राजस्थान। कच्चे तेल में विश्व में अमेरिका, भारत में राजस्थान। प्राकृतिक गैस विश्व में रूस, भारत में असम। बॉक्साइट विश्व में ऑस्ट्रेलिया, भारत में उड़ीसा। मैंगनीज विश्व में दक्षिण अफ्रीका, भारत में मध्य प्रदेश। सोना में विश्व में चीन, भारत में कर्नाटक। अबरक विश्व में चीन, भारत में आंध्र प्रदेश। यूरेनियम विश्व में कजाकिस्तान, भारत में आंध्र प्रदेश। ठीक बात है ना। अगले क्वेश्चन पे आइए। अगला यहाँ देखिए कई नाम ऐसे आपको दिया मिलेगा। यहाँ यूरेनियम भी कह रहा है सबसे ज्यादा कजाकिस्तान में, भारत में आंध्र प्रदेश। कंडंगस्टन चीन, आंध्र प्रदेश। यहाँ कैडमियम चीन, आंध्र प्रदेश। निकेल इंडोनेशिया, उड़ीसा। क्रोमाइट दक्षिण अफ्रीका, उड़ीसा, यानी भारत में दक्षिण अफ्रीका, उड़ीसा और विश्व में दक्षिण अफ्रीका। टिन के विषय में चीन और छत्तीसगढ़। सीसा चीन और राजस्थान। प्लेटिनम दक्षिण अफ्रीका, उड़ीसा। ठीक बात ना। ये मैंने कहा ये कुछ नाम। अब देखिए अगर आपको स्पीड जरा सा भी तेज लगेगी तो आप अपने वीडियो की स्पीड क्या कर सकते हैं, स्लो करने की भी व्यवस्था है। तो ये मत सोचिएगा कि मैं स्पीड में बोल रहा हूँ तो आप, मेरा टारगेट ये है कुछ देर में कुछ मिनटों में आपको चीज़ें कवर कराई जा सके, तो इस वजह से मैं जल्दी बोल रहा हूँ। यहाँ आइए, कुछ शहरों के नाम, एक सेकेंड भाई, यहाँ देखिए कुछ शहरों के नाम। अब देखिए सेशन बड़ा हो जाएगा तो मैं क्या करता हूँ, अपनी वाणी को यहीं पर विराम देता हूँ। ठीक बात है ना। बाकी आप सारे लोगों से मैं कह रहा हूँ कि इसके बाद फिर वीडियो आपको जारी हो जाएगा एक ठो, रात तक ही हो सकेगा तो आप लोग वीडियो को देख लीजिएगा। ठीक बात है ना। बाकी आपने इतना सहयोग किया, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए धन्यवाद।